नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूँ B.L. choudhary। किसान भाइयों, जब जिस पॉली हाउस में आज हम खड़े हैं उसमें उसको खाली किया जा रहा है नई क्रॉप के लिए। और इसमें जो ये घास खड़ा है हरा, इसमें थ्रिप्स, एसिड, जैसिड, इसके अलावा अपन के कह सकते हैं जो लार्वा साइड, ये जो अनेक बीमारियों का अटैक होकर ये पॉली हाउस ख़त्म हुआ है। तो इसमें जो अभी इसको सूख गया वो तो ठीक है, इस पर तो कोई थ्रिप्स, एसिड, जैसिड कुछ भी नहीं रहेगा, लेकिन जो हरा घास है उस पर रहेगा। तो उसको हम कैसे ख़त्म करें? नया पॉली हाउस लगाने के लिए उसको अपन कैसे ख़त्म करें? तो इसके लिए एक तो अपने पास सॉल्यूशन है कि इसमें अपन ज़मीन में दबा सकते हैं, लेकिन दब, ज़मीन में दबाने से जो नेक्स्ट क्रॉप लगाएंगे ना उसमें डिजीज आने की संभावना रहती है। अब इतना अपन निकाल भी नहीं सकते, अगर निकालेंगे एक एक को तो लेबर कॉस्ट बहुत ऊपर जाएगी। और दूसरा है इसमें जो है जो डिजीज़ है वो ख़त्म भी नहीं होंगे। इसके लिए सबसे बेस्ट जो मार्केट में जो आ रहा है वो है पैराक्वाइट। पैराक्वाइट ऐसा है कि आप नई क्रॉप लगाओगे उसमें भी कोई भी परेशानी नहीं देगी, ये एक हर्बिसाइड है। अगर हर्बिसाइड दूसरा लोगे तो उसमें ये समस्या रहेगी कि पंद्रह या बीस दिन पच्चीस दिन तक उसका असर अपनी ज़मीन पे रहेगा, तो वो जर्मिनेशन में भी समस्या आ सकती है। सबसे बेस्ट जो है वो है पैराक्वाइट का स्प्रे। इनसे अपनी ज़मीन में वो भी एक हर्बिसाइड ही है पैराक्वाइट। सावधानी इतनी ही रखनी है उसको छांटते समय कि जिस टंकी से अपन स्प्रे करें उसमें माटी बिल्कुल भी ना हो। अगर टंकी में थोड़ी बहुत भी माटी रहेगी तो वो जो दवा जो पैराक्वाइट है उसका असर कम हो जाएगा और ये जो हरी घास है वो बिल्कुल भी नहीं जलेगी। तो इसके लिए आपको सजेशन करूंगा कि आप पैराक्वाइट का स्प्रे कर दें इस पर, इससे जो भी हरी चीज़ है वो नष्ट हो जाएगी।